हजारी बाग पुलीस को बहुत बड़ी सफलता मिली है। SP मनोज रतन चौथे की मौनिटरिंग टीम के पिछले एक सपता से जारी ओपरेशन के दौरान TPC का रीजन कमांडर दिनेश कुमार को गिरफतार कर लिया गया है। बताया जाता है कि इसके साथ एक और। TPC उग्रवादी संगठन का सक्रिय सदस्य बबलू रविदास की भी गिरफतारी हुई है। यह जानकारी प्रेस वारता कर पुलीस ने दी है बताया जाता है कि वह 15 लाग का इनामी है। इस संबंध में बताया गया कि इसके गिरफतारी के बाद उसके दस्ता के अन्य सदस्यों की गिरफतारी के लिये छापे मारी जारी है। पकड़ा गया। इस टीम में से दिनेश राम, बबलू रविदास और मनोज मुंदा नामक उग्रवादी भागने में सफल रहे थे। पुना पुलीस को सूचना मिली थी कि बढ़कागाम के जिद्जोर स्कून में दिनेश राम और बबलू रविदास चुपे हुए हैं तभी पुलीस की टीम ने जाकर इनकी गिरफतारी कर ली। वर्तमान एसपी के खाते में योगदान देने की एक सप्ता के भीतर प्रदुम्न शर्मा को गिरफतार करने के बाद यह दूसरी सबसे बड़ी सफलता बताई जा रही है। और इनके गिरफतारी से मुझे आशा ही नहीं बलकी पूर्ण विश्वा से कि जो घटनाए TPC जो हमारा रांची, चत्रा, रामगड़ और हजारी बाद का क्वाडरा जंक्शन था वहाँ पर इनके घटनाओ पर निशीत रूप से रोक लगेगी। इनके द्वारा TPC के संग और तिक शेत्रों में हुई थी, उन सभी घटनाओं का इसके गिरफतारी से निशीत रूप से उद्वेधन हो जाएगा, साथ ही इनके स्विकराउकते बयान में, इनके संगठन के और भी कुछ लोगों के नाम सामने आया है, उनके भी गिरफतारी के लिए हम लोग लगाता प्रयास करेंगे और यह जो संगठन है, हजारी बाग और यह जो हमारा क्वाडरा जंक्षन है, वहां से समूल इसका उच्चाटन हो जाए, इसको हम लोग यहां से खत्म कर दे, यह हमारी प्राथे मिक्ता रहेगी.